हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका प्रतिमाज यूनिक डायरी में। दोस्तों, ये वीडियो है चैत्र नवरात्रि के बारे में कि नवरात्रि कब से शुरू हो रहा है, कलश स्थापना कैसे करनी चाहिए, क्या सामग्री चाहिए और मुहूर्त क्या है कलश स्थापना का। इसके साथ साथ नवरात्रि के 9 दिन कौन से देवी स्वरूपों की पूजा होती है और नवरात्रि में 9 दिन आपको कौन से रंग पहनने चाहिए उसकी जानकारी दी गई है। दोस्तों, चैत्र नवरात्रि के दौरान देवी दुर्गा और उनके विभिन्न अवतारों की पूजा की जाती है और नवे दिन भगवान राम के जन्म दिवस को रामनवमी के नाम से जाना जाता है। इस बार कुछ असमंजस है क्योंकि 21 मार्च से शुरू होगा या फिर 22 मार्च से, तो इसकी जानकारी आगे है। दोस्तों, कलश स्थापना का मुहूर्त क्या रहेगा और कब नवरात्रि मनाई जाएगी? तो दोस्तों, प्रतिपदा तिथि यानी प्रथमा 21 मार्च को रात दस बजकर बावन मिनट से शुरू होगा और 22 मार्च को आठ बजकर बीस मिनट तक रहेगा। इसलिए इस साल चैत्र नवरात्रि 22 मार्च से शुरू हो रही है और जिसका समापन होगा 30 मार्च 2023 को। दोस्तों, हिंदू पंचांग के अनुसार चैत्र घट स्थापना बुधवार को होगा 22 मार्च को और मुहूर्त होगा सुबह छः बजकर तेईस मिनट से सात बजकर बत्तीस मिनट तक। छः बजकर तेईस मिनट से सात बजकर बत्तीस मिनट तक सुबह मुहूर्त रहेगा घट स्थापना का, क्योंकि घट स्थापना प्रतिपदा तिथि को किया जाता है। इसके साथ साथ द्विभाव मीणा लग्न के दौरान किया जाता है और ये दोनों मुहूर्त इस दिन 22 मार्च को सुबह मिल रहे हैं। दोस्तों, किस दिन किस रूप की पूजा की जाती है? तो चैत्र नवरात्रि के पहले दिन माँ शैलपुत्री की पूजा होगी। दूसरे दिन अर्थात 23 मार्च को माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा, तीसरे नवरात्रि तीसरे दिन 24 मार्च को माँ चंद्रघंटा, चौथा दिन 25 मार्च माँ कुष्मांडा, पांचवा दिन 26 मार्च माँ स्कंद माता, छठवां दिन 27 मार्च माँ कात्यायनी, सातवां दिन सप्तमी माँ कालरात्रि, आठवां दिन 29 मार्च माँ महागौरी पूजा, महाअष्टमी। नवरात्रि का नौवां दिन 23 मार्च को माँ सिद्धिदात्री, इसी दिन रामनवमी भी होगी, महादुर्गा नवमी होगी और दसवां दिन दसवें दिन नवरात्रि के व्रत का पारण किया जाएगा। दोस्तों, नवरात्रि के 9 दिन अलग-अलग रंग आपको पहनने चाहिए, किस दिन कौन सा रंग है। तो दोस्तों, 22 मार्च को पहले दिन रॉयल ब्लू समृद्धि का सूचक होता है, शांति का प्रतिनिधित्व करता है, वो कलर रहेगा। 23 मार्च को पीला रंग पहनना है जो प्रफुल्लित करता है और आशावाद और खुशी का प्रतीक है। 24 मार्च को तीसरे दिन हरा रंग पहना जाएगा, हरा रंग शक्ति का प्रतीक है। 25 मार्च ग्रे रंग पहना जाएगा, ग्रे रंग संतुलित भावनाओं को दर्शाता है। 26 मार्च को ऑरेंज कलर जो सकारात्मक ऊर्जा को दिखाता है। 27 मार्च को श्वेत यानी सफ़ेद रंग जो पवित्रता का सूचक है। 28 मार्च को माँ, जिस दिन माँ कालरात्रि की पूजा होगी, लाल रंग जो जुनून और जोश को दर्शाता है। 29 मार्च माँ दुर्गा की पूजा होगी, आठवां दिन रहेगा, उस दिन स्काई ब्लू कलर आकाश के रंग की तरह यह विशाल और प्रकृति के अबोध चरित्र का प्रतीक है। 30 मार्च यानी नवमी के दिन गुलाबी रंग जो सार्वभौमिक प्रेम और स्नेह सद्भाव का प्रतीक है। तो दोस्तों ये 9 दिन आपको कौन से 9 कलर पहनने हैं उसके बारे में है। इस बार Navratri पर कुछ शुभमुहूर्त बन रहा है क्योंकि इस बार माँ का आगमन नौका से होगा। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार माँ का नौका से प्रयोग सुख समृद्धि का कारक है। इस दिन इस बार Navratri पर 4 ग्रहों का परिवर्तन हो रहा है। यह संयोग 110 वर्षों के बाद मिल रहा है। कलश स्थापना का मुहूर्त रहेगा 22 मार्च को छः बज के चार मिनट से साढ़े सात बजे तक। इसके बाद नौ बजकर छः मिनट से ग्यारह बजे तक भी मुहूर्त रहेगा। यदि किसी कारण से ये दोनों में आपका पूजा नहीं हो पाई, मुहूर्त में कलश स्थापन नहीं हो पाया है, तो दोपहर को तीन बज के चौंतीस मिनट से पाँच बजकर इक्यावन मिनट शाम तक भी आप कलश स्थापना कर सकते हैं। अगर सुबह नहीं कर पाए हैं तो दोपहर में ये मुहूर्त में भी आप कर सकते हैं। दोस्तों Chaitra Navratri में कलश स्थापना के लिए क्या-क्या पूजन सामग्री लगने वाली है, तो जौ बोने के लिए मिट्टी का एक पात्र चाहिए, साफ मिट्टी, मिट्टी का एक छोटा सा घड़ा चाहिए, कलश जो रहेगा, कलश को ढकने के लिए मिट्टी का एक ढक्कन, गंगा जल, सुपारी, 1 या 2 रुपए का सिक्का, आम की पत्तियां, अक्षत, मौली, कलावा रक्षा सूत्र, जौ, ज्वार जिसे कहते हैं, इत्र, फूल और फूल माला, नारियल, लाल कपड़ा या लाल चुन्नी, दूर्वा घास। कलश स्थापना इस विधि से आपको करनी है। दोस्तों कलश स्थापना से पहले आपको पहले कलश को तैयार करना होगा, जिसकी संपूर्ण विधि इस प्रकार है। सबसे पहले मिट्टी के बड़े पात्र में थोड़ी सी मिट्टी डालें और उसमें ज्वार के बीज डाल दें। अब इस पात्र में दोबारा थोड़ी मिट्टी डालें और फिर बीज डालें। उसके बाद सारी मिट्टी पात्र में डाल देना है और फिर बीज डालकर थोड़ा सा जल डालना है। ध्यान रहे कि बीजों को पात्र में इस तरह से लगाएं कि उगने पर यह ऊपर की तरफ उगे, यानी बीजों को खड़ी अवस्था में लगाना है आपको, एक एक करके ऐसे ही नहीं डाल देना है और ऊपर वाली लेयर में बीज अवश्य डालना है। अब कलश और उस पात्र की गर्दन पर मौली बांध दें, साथ ही तिलक भी लगाएं। इसके बाद कलश में गंगा जल भर दें। इस जल में सुपारी, इत्र, दूर्वा घास, अक्षत और सिक्का भी डाल दें। इस कलश के किनारों पर 5 अशोक के पत्ते या फिर आम के पत्ते रखें और कलश को ढक्कन से ढक दें। अब एक नारियल लें और उसे लाल कपड़े या लाल चुन्नी में लपेट लें। चुन्नी के साथ इसमें कुछ पैसे भी रखें। इसके बाद इस नारियल को चुन्नी को रक्षा सूत्र से बांध दें। तीनों चीज़ों को तैयार करने के बाद सबसे पहले ज़मीन को अच्छे से साफ करके उस पर मिट्टी का जौ वाला पात्र रखें।
उसके ऊपर मिट्टी का कलश रखें और फिर कलश के ढक्कन पर नारियल रख दें। दोस्तों, आपकी कलश स्थापना पूर्ण हो चुकी है। इसके बाद सभी देवी देवताओं का आवाहन करके विधिवत नवरात्रि का पूजन करें। इस कलश को आपको 9 दिन तक मंदिर में ही रखे देना होगा। बस ध्यान रखें, सुबह शाम आवश्यकता अनुसार पानी डालते रहना है। दोस्तों, कलश स्थापना के साथ साथ 9 दिनों में आपको कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना है। वो है, देवी को लाल रंग के वस्त्र, रोली, चंदन, सिंदूर, लाल चुनरी, ये सब खाने पीने के लिए जो लाल रंग होते हैं वही अर्पित किए जाते हैं। माँ का आशीर्वाद पाने के लिए नवरात्रों के दौरान रोज ही श्लोक की स्तुति करना शुभ होता है। या देवी सर्वभूतेषु श्रद्धा रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इस मंत्र के साथ नवरात्र के पहले दिन दोपहर में घट स्थापन यानी पूजा स्थल में तांबे मिट्टी का कलश स्थापन किया जाता है, जो लगातार 9 दिनों तक एक ही स्थान पर रखा जाता है। घट स्थापना के लिए माँ दुर्गा जी की स्वर्ण या चांदी की मूर्ति या फिर ताम्र की मूर्ति उत्तम होती है। अगर नहीं है तो मिट्टी की मूर्ति भी हो सकती है जिसको रंग आदि से चित्रित किया गया हो। अगर आपके पास फोटो है तो फोटो भी ठीक है। घट स्थापना हेतु गंगा जल, नारियल, लाल कपड़ा, मौली, चंदन, सुपारी, धूप बत्ती, घी का दीपक, ताजे फल, बेल पत्र, माला, थाली में साफ चावल, ये सब रखना सामग्री आपको तैयार रखनी चाहिए। घट स्थापन के स्थान पर केले का खम्भा, घर के दरवाजे पर बंधनवार के लिए आम के पत्ते, तांबे या मिट्टी का घड़ा, चंदन की लकड़ी, हल्दी की गांठ, 5 प्रकार के रत्न रखे जाएं। दिव्य आभूषण देवी को स्नान के उपरांत पहनाने चाहिए। देवी की मूर्ति के अनुसार लाल कपड़े, मिठाई, बताशा, सुगंधित तेल, सिंदूर, कंघा, दर्पण आदि के लिए 5 प्रकार के फल, पंचामृत, साथ ही 5 पंचगव्य, गाय का दूध, गाय का घी, दही पूजा में रखना चाहिए। घट स्थापन के दिन ही जौ, तिल, नवाज बीजों को बीजनी यानी एक मिट्टी की परात में बोया जाता है, जो माँ पार्वती यानी शैलपुत्री को अन्नपूर्णा स्वरूप पूजने के विधान से जुड़ा हुआ है। अष्टमी या नवमी को इससे काटा जाता है। केसर के लेप के बाद सबके सिर पर रखा जाता है। नौ दुर्गाओं को लाल वस्त्र, आभूषण और नैवेद्य प्रिय हैं, अतः उनको पहनाने के लिए रोज नए रंगीन रेशम वस्त्र, आभूषण, गले का हार, हाथ की चूड़ियाँ, कंगन, माटी का आदि रखें। ये सभी सामग्री 9 दिन नौ दुर्गाओं को पूजन के दौरान समर्पित की जानी चाहिए। दोस्तों, ये थी नवरात्र के किस दिन कि, किस देवी की पूजा होनी है और साथ ही नौ रंग कौन से हैं, कलश स्थापना किस विधि से करना है, किन बातों का ध्यान रखना है, उसकी संपूर्ण जानकारी दी गई है। अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।